मिक्का सिंग का शो स्वेंवर शुरू होने से पहले ही उनका नाम कॉंट्रोवर्सी में आ गया शो शुरू होने से पहले मिक्का इसका पर्मोशन कर रहे हैं इस परमोशन कॉन्फरेंस के दौरान मिका से जब पूछा गया कि क्या राकी सावन इस शो का हिस्सा बन सकती हैं तो मिका का मूर खराब हो गया रिपोर्ट्स के मुताबिक मिका सबके सामने तो चुप रहे लेकिन बाद में जाकर एक जनरलिस्ट के उपर काफी बढ़के बताया जा रहा है कि उन्हें गाली गलोस तक की मिका सिंग रियालिटी शो में अपनी दुलन खोजने वाले हैं उनका शो स्वैमवर मिका दी वोटी शुरू होने वाला है जो शुरू होने से पहले ही मिका सिंग दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फरेंस में पहुचे थे वहाँ एक जनरलिस्ट के सवाल पर भढ़क गए एक रिपोर्ट के मताबिक मिका से एक जनरलिस्ट ने पूछ लिया कि राखी सावन भी इस शो में हिस्सा लेंगी वो सब के सामने तो शांत रहे लेकिन जल्द ही वहाँ से उठकर चले गए उन्होंने जनरलिस्ट और सारी टीम को कमरे में बुलाया और वहाँ तू-तू मैं में शुरू हो गई मौके पर मौजूद सोर्स ने बताया कि मिका ने उस जनरलिस्ट को गाली भी दी उन्होंने राखी कि बारे में पूछे जाने पर काफी गुस्ता किया उन्होंने मीडिया से बात करने से भी मना कर दिया इसके बाद मिका को टीम ने मनाया तब जाकर माने बताया जा रहा है कि शो की टीम ने मीडिया से माफी मांगी और रिक्वेस्ट की कि यहां जो हुआ बाहर ना जाने दे इस मामले पर मिका सिंग और उस जनरलिस्ट की तरफ से भी कमेंट नहीं मिल सका तो इस खबर को देखकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दें वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना न भूले और डेली न्यूज यानि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें